आज दीजी वर्मा साथ स्सी वर्ग से हैं और रेलवे के इत्यास में पहली बार कोई महिला चेर्मेंट बनी और उतके बाद में पहली बार इत्यास में कोई स्सी वर्ग से चेर्मेंट बने वो आज श्री सतीश कुमार जी तो जो भ्रम फैलाते हैं उनकी बातों का हम आज महराश्ट्र में बैठे हैं महराश्ट्र की जन्ता ने उस भ्रम फैलाने वाले पूरे फेक नरेटिव को एकदम नकार दिया और नकार के साबित कर दिया कि जो सची श्रद्दा रखते हैं संविदान में उनको ही इस देश के हर ऐसी और अश्टी वर्ग का व्यक्ति अपने भविश्य की बागडोर समखा देगा हुआ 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 ही इस एप्र में आता दिया झाल सब्सक्द एक जी मले टल इंक वद्गारल बाम वाल श्वर्थे सब्सक्रे ऐर पसे इस बर्ड संबेड कर ची इस प्रइस बति परसा हला ह Sylis आज पुरे देश से हिंदुस्तान के कोने कोने से आए मेरे सभी भाई और बहनों आप समको मैं सबसे पहले बहुत बहुत नबशकार करता हूँ आप सब का अगिनदन करता हूँ और आपने जो सम्मान दिया आपने जो भाई समझा उसके लिए पर आपका सबसे नहीं धन्यवाद करता हूँ आज और इंडिया S.C.S.T. असोशियेशन के इस पमित्रे कारिक्रम के अर्थियक्ष्टा करते हुए मेरे भाई बहरवाजी आप मेरे भाई है फिरकुल भाई अशोगी अशोगी और हमसे कि बहुत बहुत सम्मानेट माहने बिया सुरुंद्रें जी को हम बहुत सम्मान करते है आपने पूरा जीवन प्याग तपस्या के साथ हिंदुस्तान के एक-.\- aircraft दूर भाई को जोडने का काम कर दिए इसे त्याग ऐसे कपस्या बहुत बिरले ही लोग होते हैं जोगे जोगे। आज बगवान पिर्शा मुण्डा जी ने जो ताकत के साथ अंग्रेजों को ख़देर्दे का काम किया था जो बलिदान दिया था उसको नमन कर देए साथियों समय में बहुत बड़ा परिवर्दन आया है आज भारत एक नई अंग्राई ले रहा है हिंदुस्तान जाब उखा है वो समय गया जब हिंदुस्तान के बारे में दुनिया में सोचते थे है तो भारत के बारे में एक ही बात दुनिया में आती है यह भारत का यूग है यह हिंदुस्तान का यूग है और आने वाले समय में यह जो शताफ्दी है हमारी यह भारत की शताफ्दी है और यह संबभ हो पाया इसलिए क्योंकि हम सब में आप सब में मिलके देश में एक ऐसा नित्रत्व दिया जो अपने पूरे जीवन को दिनके एक एक शर को अपने आत्मा अपने शरीर को राश्ट के लिए खबा देने वाले हैं जो हमेशा राश्ट्र प्रतम और सदाम प्रतम की भावजा से काम करते हैं वैसे प्रतान मंत्री ची नरेंद्र मोदी जी जो एक हमारे सभी करमचारियों के मन में हमारे करमचारियों के हुर्दे में पसे हुए हैं उन्होंने देश की जिम्मेदारी संभाली और देश को एक नए राह पे लेकर आए साथियों कुछ लोग ऐसे भी है जो किवल सम्मेदान की किताब को दिखाते हैं लेकिन सम्मेदान के लिए जो सची श्रता है वो उस नेता की है उस मापुरुश की है जिसने पार्लेमेंट में गदम रखने से पहले सम्मिदान को प्रणाम किया सम्मिदान को सर मात्य लगाए सच्चा सम्माद, सच्ची श्रद्दा, सच्ची भावना के लिए शब्दों की जरूरत नहीं होती है वो दिख जाती है, वो महसूस होती है उसमें कहना नहीं पड़ता है कोई किताबें दिखाने की जरूर नहीं करती है सम्मिदान के पती सच्चा सम्मान सम्मिदान की सच्ची सुरक्षा सम्मिदान की सच्ची रक्षा और सम्मिदान की सच्चा संरक्षन अगर किसी ने किया है तो वो हमारे देश के युग पुरोष अब कुछी दिन पहले की एक बात को याद करो कुछी दिन पहले की एक बात को याद करो सुपीम कोट का एक जजमेंट आया था याद है कितने लोगों को याद है कुछ ही दिनों पहले की बात है उस सुप्रीम कोट के जज्जमेंट के बाद में भारत की कैबिनेट ने क्या फैसला लिया याद है भूले तो नहीं कैबिनेट ने सू विचारित मत अपना रखा कि बाबा साहिब अम्मेटकरजी के बनाएवे सम्विदान को कोई टच नहीं कर पाएगा बाबा साहिब अम्मेटकरजी के सम्विदान की सुरक्षा बाबा साहिब अम्मेटकरजी के बनाएवे सम्विदान की रक्षा हम सब का करता भी है और उसको करके रहेंगे ये भावना है जो सच्ची भावना ये सुरक्षा है जो सच्ची सुरक्षा है साथियों कभी किसी बहकावे में नहीं आना आप याद करो शद्दे अटेल बहारी वाजपेई जी उन्होंने सम्मिदान की सुरक्षा करने के लिए कितना बड़ा कदम उठाया था भूले तो नहीं आप याद है ये होती है सम्मिदान की सच्ची सुरक्षा कि और आज हम सब इकटे हुए हैं उसी सम्मिदान के प्रतीश समयां के लिए उसी सम्मिदान की रक्षा के लिए हम सब्य फिशपत ली फिप्रियमंपल कि हम सब्यप्यप्ति व समनान के प्रतीश एक निष्ट होकर काम करने के कि यह हमारे खून में है यह हमारे संस्कारों में है, यह हमारे कर्दवियों में है साथियों मैं विशेश तन्यवाद देना चाहूँगा भाई बैरबा जी को, भाई अशोग जी को और मानने सुरेंदरन जी को कि आपने मुझे रेलवे के करीब करीब हर वर्ग के साथ मिलाया हमारे ट्रैक्मेन बंदू अपनी समस्या लेके आए एक एक पॉइंट को डेटेल में सुना गया और उन विशेओं पर उनका समाधान निकालने के लिए एक सीडियर कमिटी बनाई गई है जो की एक एक विशे पर बड़ा चिंतन करें ड्रैक्मेन भाईयों के ड्रैक्मेन बहनों की बात को धंग से सुने और सुनके समाधान लेके आए ये जम्मेदारी दी गई है लोको पाइलट भाई सभी बंदू आए मैंने लोको पाइलट बंदू से पूछा की 2014 से पहले कितने रणिंग रूम में एर कंडिशना था 2014 से पहले सारे के सारे रणिंग रूम में से एक भी रणिंग रूम में एसी की सुविदार नहीं थी आज शक्त प्रतिशक्त रणिंग रूम में एसी की सुविदार नहीं बताया कि चार जोन ऐसे हैं जिसमें हमारे लोको पाइलट्स को ज्यादा दिक्कत आती है ड्यूटी के आवर्स के कारण आज इस्ट कोस्ट में और इस्टन में और ये एस्स सेंटरल में जहाँ ज्यादा समस्या थी वहां वहापे नए रूम बनाए जा रहे हैं वहापे नई लॉबी बनाई जा रही है जिससे कि हमारे लोको फाइलट भाईयों को और लोको फाइलट पहनों को ड्यूटी करने में कहीं कोई असमिदा नहीं है मुझे विशे आया मेरे साथे कि हमारे जो लोको इंस्पेक्टर्स हैं उसके बारे में भी पूरी जानकारी लेने के लिए बहुत सक्या में भाई आ रहे हैं सब्याराद से लाट जाएए फुफ्ट सिटे हैं उनकी जानकारी के लिए भी उनकी समस्या के निवारण करने के लिए भी कुछ दिनों पहले नासिक में कई बंदों से बिलने का मौका मिला था तो उनको भी वहां आई हुए विशे को भी पूरी तरह से ध्यान रखा गया है और उसकी भी जानकारी ली जा रही है सासियों इसके साथ ही साथ सिग्नलिंग के स्टाफ आए कंट्रोलर के सभी बंदू आए उनकी भी समस्याओं के बारे में एक एक करके सबका सबादान किया जाएगा में जाये कोई भी वर्ग हो चाई कोई की कैटिकरी ऑपारे के कर्बचारियों की सत्के बारे में चिंता करना सब के लिए सुमादान करना ये हमारी जिम्मेदारी है और उस जिम्मेदारी को पूरी तरह से निफाएंगे ये आपके सामचे मैं मचन बब्ब हूँ और ये मैं आपके सामचे आज प्रमिस करके जा रहा है कि सब की बात सुनके जो मोदी जी का मंत्र है सब का साथ, सब का विश्वास सब का विकास उसके लिए काम करेंगे साथ में साथियों एक विशे आया था कि हमारे जनरल कोच बढ़ाने चाहिए आपको ये जानकरी देते हुए मुझे बहुत खुशी होती है साड़े बारा हचार जनरल कोच का स्पेशल प्रडक्शन का काम चालू किया है और मार्च के आगामी मार्च तक करीब करीब दो हचार जनरल कोच एक्स्ट्रा प्रडक्शनों के देश्वर में लगेंगे साथियों आप मैंसे कई साथियों ने मुझे कई बार पूचा प्राइवेटाइजेशन के विशे में मैं और मेरे से पहले मानने प्यूश गोयल जी दोनों ने पार्लेमेंट के फ्लोर पे कहा है कि रेलवे के प्राइवेटाइजेशन का कोई प्रश्ण नहीं उठता रेलवे भारत की रीर की हटी है रेलवे भारत की लाइफ लाइन है इसको हमें और मजबूत बनाना है और इसी लिए प्रदार मंत्रीशी नरेंद्र मोदी जी ने रेलवे का बजट 35-40,000 करोड होता था आज उससे बढ़ाके थाई लाख करोड रुपे बनाया है जिससे कि आप नए पट्रिया बना सके नए स्टेशन बना सके नई टेक्नोलोजी लाए ट्रैक को सुदारे कवच लगाए आपके लिए नए रनिंग रूंग बनाए आपके लिए नई फैसिलिटीज बनाए ये सुविदाये सब के सुरक्षितों कर्मचारियों के लिए और सुविदाये बने और हमारे यत्रियों के लिए एक नहीं तरह की रेल्वे बने साथियों बात है रिक्रूट्मेंट की मैं आपको बताना चाहता हूं 2004 से 2014 में गरीब करीब 4,40,000 के आसपास का रिक्रूट्मेंट हुआ था और 2014 से 2024 के बीच में पांच लाख लोगों का पांच लाख साथियों का रेल्वे में बढ़ती हुई है एक दम प्रांस्पेरेंट तरीके से करोनों की संक्या में कैंडिडेट्स कई कई दिन तक रेक्रूट्मेंट चला 300-300 ज्यादा 300 से ज्यादा शिफ्टों में एक्जाम हुए लेकिन कहीं पे कोई एक भी कंप्रेंट नहीं कई कोई पेपर लीग की बात नहीं कई पर किसी को कोई मौका नहीं कि कोई उगले भी उठा पाए और आज पहली बार रेल्वे के इत्यास में एन्वल कैलेंडर बना है जिसके अनुसार साल बर भरती होती रहे ताकि हमारे नौजवानों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविदा मिले और आज जब हम सब मिले हुए हैं आज करीब करीब पचास हजार पचास हजार भरतियों पे रिकूर्टमेंट का काम चालू है पचास हजार वेकिंसी कई ऐसे राजनितिक दल है जो दोजार तीन अजार के लिए पूरे पूरे नियूस पीपर का फुल पेज अड़र्टिस्मेंट देते हैं हम लोग काम में विश्वास करते हैं मोदीजी की सरकार जमीन पे काम करने पे विश्वास करती है तब ही आप देखिए असली असली परिवर्दन हमारे एसी और एस्टी परिवारों में हमारे उबी सी परिवारों में आया ता जब हर गाव गाम में लल से जल पहुचा जब हर घर में टॉयलेट बने जब घर-घर में मां के आसू पहुचने के लिए क्या इसका चुला बना जब पके घर बने चार करूण अगर देखो तो आज आपके सामने दो उदारण है भारत के सर्वोच्य पद पर उडिस्ता के छोटे से गाम की एक हैस्टी बेटी आज भारत की महा महिम राश्रपती है इन से पहले स्सी वर्ग से शिरी रामलाद को मिंजी ताश्रपती आप कुझे बताओ युग पुरुष बाबा साहिब के बाद में वर्षों बीट गए कोई लौ मिनिस्टर कभी एस्टी वर्ग से कई राजनितिक दलों ने देश की जिम्मेदारी सम्माली और मिशेशकर एक परिवार ने देश की जिम्मेदारी सम्माली लेकिन कभी एस्टी और एस्टी वर्ग से लौ मिनिस्टर नहीं बनाया भारती जंता पार्टी और NDA सरकार के प्रदानमंत्रिशी दरेंदर मोदी जी ने श्री किरन रिजेजो जी जो की स्टी वर्क से आते हैं उनको लॉविनिस्टर बनाया और श्री मेगवाल जी को जो स्टी वर्क से आते हैं उनको लॉविनिस्टर बनाया आज मेरे बड़े भाई श्री अर्जुन राम देगवाई जी शाम को आपके साथ यहां पर सम्मेलित होंगे मैं उनको भी नमशकार करता हूँ क्योंकि हमेशा वो मुझे पार्लेमेंट पे गाइड करते हैं पार्लेमेंट मेरा मार्क हमेशा मुझे नया रास्ता दिखाते हैं रेल्वे बोट में मेंबर श्री आरेच सुनकर जी स्सी वर्क से थे आज बीजी वर्मा साथ स्सी वर्क से हैं और रेल्वे के इत्यास में पहली बार कोई महिला चेर्मेंट बनी और उतके बाद में पहली बार इत्यास में कोई स्सी वर्क से चेर्मेंट बने वह आज श्री महाराष्ट्र में बैठे महाराष्ट्र की जनता ने उस भ्रम फैलाने वाले पूरे फेक नरेटिव को एकदम नकार दिया और नकार के साबित कर दिया कि जो सच्ची श्रद्दा रखते संभिदान में उनको ही इस देश के हर एसी और एस्टी वर्ग का व्यक्ति अपने भवि यही आज आपके सामने में निविदन करने आया हूँ इस बात को नहीं भूलिएगा इस बात को याद रखियेगा कि जो सच्चे मन से स्टी श्रद्दी वर्ग के साथ ओबीजी वर्ग के साथ गरीमों के साथ वंचितों के साथ खड़े हैं जो उनके जीवन में परिवर्तन प्रिवर्तन लाने के लिए यह प्रयासरत है जो महिलाओं की जीवन में परिवर्तन लाने के लिए प्रयासरत है कि एसे कि लोगों के साथ खड़े देने में ही डेश का हैं यह मेरा आप सब करना चाहूंगा हम सब के साथ तेश की रिल्वे देश की लाइफलाइड है और आज इस लाइफलाइड पर कई लोग बहुत ही सू नियोजित तरीके से अटक कर रहे है आपकी जानकारी में है आप सब फील्ड मेरे से अधिक देखते हूं मेरा निमेदन है इस समय में हम बारा लाग कर्मचारी और बारा लाग रेल्वे के परिवार के सदस्यों एक दम एक चुट हो जाए कई से भी कोई भी अगर साकर रेल्वे के उपर अटैक करने की कुशिश करे तो उन सब तक्तों को हम मिलकर करारा जबाब देंगे किसी की हिम्मत न हो पाए कि रेल्वे पे पत्थर भी डाले या रेल्वे ट्रैक्ट पे कोई एक ग्यास का सिलंडर लेके आए एक एक पॉइंट और क्रॉसिंग के लिए हम इंस्पेक्शन में जान देने हम एक एक सिगनल की रिलाइबिलिटी के लिए अपना पूरा खुन पसिना पाएं तयार हो इतनी महनत के लिए प्रियार हो मुठी बांदो मुठी बांदो बोलो भारत मता की लेल परिवार इतना हो झाल